Good morning friends, Abhyuday academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। मैं आशुतोष आज आपके समक्ष उपस्थित हूँ आज की लेटेस्ट अपडेट के साथ, जो कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बाईस हज़ार सीटों से है। MRC मुद्दा जो कि मीटिंग हुआ था मुख्यमंत्री जी के द्वारा, उसमें जो कुछ कहा गया है न्यूज़पेपर के माध्यम से उसको भी देखेंगे। बीएड में कुछ जो है सेंटर वगैरह चेंज हुए हैं, उसके बारे में चर्चा करेंगे हम लोग। आपका जो अभी टीजीटी का एग्ज़ाम है उसमें जो है टाइमिंग के टाइमिंग से रिलेटेड जो भी संशोधन हुए हैं वो देखेंगे और जो भी लेटेस्ट जॉब वगैरह हैं इन सब के बारे में चर्चा करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बीएड प्रवेश परीक्षा में तीन केंद्र बदले गए। 6 अगस्त को प्रस्तावित संयुक्त बीएड प्रवेश परीक्षा में शासन के निर्देश पर तीन परीक्षा केंद्रों में बदलाव किया गया है। प्रवेश परीक्षा के राज्य समन्वय प्रोफेसर हैं अमिताभ वाजपेयी ने बताया कि अतिरिक्त मुख्य सचिव गृह के निर्देशानुसार कुल जिलाधिकारियों द्वारा तीन परीक्षा केंद्रों में बदलाव किया गया है। इसके अनुसार इटावा में कर्म क्षेत्र महाविद्यालय ब्लॉक ए की जगह जनता महाविद्यालय इटावा, कर्म क्षेत्र महाविद्यालय इटावा ब्लॉक बी की जगह Janata inter college block B, Allahabad degree college Prayagraj की जगह इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के कॉमर्स डिपार्टमेंट को परीक्षा केंद्र बनाया गया है। तो जिन लोग का भी यहाँ पे कोई सेंटर वगैरह हो तो वो लोग अपना चेक करके तब जाएं। नेक्स्ट देखते हैं, डिजी लॉकर से डाउनलोड कर सकते हैं प्रमाण पत्र। जो लोग भी अभी एग्ज़ाम टेंथ या ट्वेल्थ का जो है सीबीएसई बोर्ड से जो है पास हुए हैं, वो लोग जो है अपना रिज़ल्ट जो है जाके डिजी लॉकर ऐप पहले डाउनलोड कर लें, उसके तहत जो है डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद देखते हैं उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड जो भी समस्त केंद्राध्यक्ष प्रधानाचार्य प्रधानाचार्य को भेजे गए विज्ञापन वर्ष 2021 प्रशिक्षित स्नातक एवं प्रवक्ता परीक्षा के निर्देश पुस्तिका के पृष्ठ 10 पैरा 25 महत्वपूर्ण सूचनाएं एक दृष्टि में द्वितीय सत्र का समय साढ़े नौ से नौ से नौ बज के तीस मिनट ए एम से ग्यारह बज के तीस मिनट ए एम त्रुटिवत त्रुटिपूर्ण टंकित है। इसे दो बजकर तीस मिनट पी एम से चार बज के तीस मिनट पी एम पढ़ा जाए। तो ये जो है आपका लेटर जारी हुआ है टीजीटी पीजीटी के लिए, तो आप लोग देख सकते हैं, जिनका भी एग्ज़ाम हो वो लोग जाके देख लें इसमें। उसके बाद हम लोग बात करते हैं कि MRC मुद्दे पे जो है अभी न्यूज़ आ रही थी कि बुलाया गया था दो सदस्यीय जो वहाँ पे टीम के दो सदस्य थे उनको बुलाया गया था, उनसे बातचीत हुई है। तो उसमें क्या कुछ कहा गया है मुख्यमंत्री जी के द्वारा, उन्होंने भी जो है मुख्यमंत्री जी ने भी ट्वीट करके बताया है कि मुख्यमंत्री योगी जी ने सुनी अभ्यर्थियों की समस्या निस्तारण के लिए दिए निर्देश। परिषद सचिव में सुनी पीड़ा, आज प्रमुख सचिव बेसिक शिक्षा से मिलेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं, ये जो है सीएम जन आरोग्य 22 से शुरू करने की तैयारी, जो मेला है वो जो है 22 तारीख से शुरू हो जाएगा। इसमें क्या कुछ कहा गया है, अब आगे जो है हम लोग इसमें स्पष्ट नहीं हो पा रहा है, आगे न्यूज़ के माध्यम से देखेंगे कि क्या कुछ कहा गया है। तो इसमें बातचीत हुई है, उसमें कहा गया है कि बेसिक शिक्षा परिषद के प्राथमिक विद्यालय में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती पूरी हो चुकी है। वहीं प्रतियोगी चयन में ओबीसी व एससी अभ्यर्थियों की अनदेखी का आरोप लगा है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सोमवार को खुद पहल करके प्रतियोगियों को बुलाकर समस्या सुनी थी। सीएम के निर्देश पर मंगलवार को प्रमुख सचिव बेसिक शिक्षा दीपक कुमार प्रतियोगियों से मिले और उनकी समस्याएँ सुनी। प्रमुख सचिव ने कहा कि एक सप्ताह में प्रकरण का निस्तारण कर देंगे। तो आप लोग जो है देख सकते हैं कि एक हफ्ते में ही आपका जो है निस्तारण हो जाएगा और आप लोग को जो है आ, कोई भी समस्या देखने को नहीं मिलेगी। मुख्यमंत्री के निर्देश पर प्रमुख सचिव बेसिक शिक्षा ने सुनी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में गड़बड़ी की शिकायतें। तो भी आपको जो है जो भी चीज़ है वो सब एक हफ्ते में कन्फर्म पता चल जाएगा, उससे रिलेटेड परेशान नहीं होना है आपको। जो भी अपडेट है वो आपको जो है abhyuday academy के द्वारा प्रोवाइड कर दिया जाएगा। प्रणाम साथियों, जैसा कि तय कार्यक्रम के अनुसार आज गोरखपुर टीम की तरफ से बाईस हज़ार मुद्दे पर हिमांशु दुबे जी की नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी क्षेत्रीय कार्यालय बेनीगंज में डॉक्टर धर्मेंद्र जी से वार्ता हुई। चूँकि दो घंटे के लंबे इंतजार के बाद ईश्वर की कृपा से सर से वार्ता हुई। हम लोग ने सादर हाथ जोड़कर प्रार्थना की कि सर हम सब जो है नब्बे सत्तावन पर पास योग्य अभ्यर्थी हैं, जो कि जिनका एकेडमिक गुणांक राजनाथ जी के समय तथा कल्याण जी के समय औसत से भी बहुत कम गुणांक से चयन जो है से वंचित रह गए हैं तथा माननीय सुप्रीम कोर्ट के कथन अनुसार दो क्रमागत भर्तियों से पूरे एक लाख सैंतीस हज़ार अध्यापक भर पदों को भरना है, जिससे बाईस हज़ार लमसम पद जो है अभी भी शेष रह गए हैं, जिस पर सर का कहना है कि मामला पूरी तरह से आप संज्ञान में है। आप लोगों की बातों को मुख्यमंत्री जी तक पहुंच चुकी हैं। धैर्य रखिए, बहुत जल्द आप लोग को कुछ ना कुछ अच्छा देखने को मिलेगा। आप लोग जब स्वतंत्र देव सिंह जी से मिल रहे थे तब मैं वहीं पर था। बेसिक शिक्षा मंत्री जी से भी आपके मामले में क्या कुछ रास्ता निकल सकता है इस पर चर्चा हुई है। माननीय मुख्यमंत्री जी पर भरोसा रखिए और आपके साथ न्याय होगा।
हमने आपका छाछठ सौ छियानवे पदों पर जियो निकलवाया था, कुछ समय दीजिए, इस बाईस हज़ार मुद्दे पर भी कुछ ना कुछ हम रास्ता जरूर निकालेंगे। लगभग पाँच से दस मिनट वार्ता के बाद सर ने कहा कि आपकी मांग न्याय संगत है, हमारी नज़र आपके मुद्दे पर है। सर से हमने कहा कि सर इको गार्डन में लगभग चौवालीस दिन से अभ्यर्थी धरना दे रहे हैं, आए दिन मंत्री जी का आवास घिरा जाता है। इस पर उन्होंने कहा कि एल से जानकारी मिलती रहती है, आप लोग बिल्कुल भी परेशान नहीं हो, थोड़ा समय दीजिए। माननीय मुख्यमंत्री जी के नाम का ज्ञापन हमको, हमने उनको जो है दे दिया है। सर ने बड़े ही सहज भाव से हमारा ज्ञापन स्वीकार करते हुए माननीय मुख्यमंत्री जी के विशेष सचिव जी के पास फॉरवर्ड करने के लिए आश्वासन दिया। दोस्तों रुकना नहीं है, अपना काम करते रहे। तो ये है आपका बाईस हज़ार जो टीम के लिए हैं, सक्रिय सदस्य सदस्य हैं ये गोरखपुर के, तो आप लोग देख सकते हैं। तो जल्द ही कुछ ना कुछ इसमें भी बाईस हज़ार मुद्दे पर भी सब लोग के संज्ञान में है, सारे अधिकारियों के संज्ञान में है, सारे नेताओं के संज्ञान में है, तो आप लोग को जल्द ही कुछ ना कुछ देखने को मिलेगा। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के ये जो है Answer Key का अपडेट है। Answer Key मामला जो अभी कोर्ट में चल रहा है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को उत्तर माल, माला मामले में आज DG sorry divisional bench of chief justice ने मामले में सुनवाई करते हुए कुल नौ प्रश्नों को के गलत होने और दो आउट ऑफ सिलेबस होने पर सरकार से तेईस तारीख तक जवाब मांगा है। सरकार द्वारा आज काउंटर न लगाने के कारण जज साहब खफा दिखे और मात्र बीस दिन के बाद ही तारीख लगाया। आज याचियों के वकील की तरफ से कुल ग्यारह प्रश्नों का साक्ष्य रखे गए। कोर्ट अब इन ग्यारह क्वेश्चन पर सरकार से अपना पक्ष रखने को बोला है। तो तेईस तारीख को डेट लगी हुई है, आप लोग देख रहे हैं। और जल्द ही जो है Answer Key प्रकरण पर भी गवर्नमेंट अपना पक्ष रखेगी, उसके बाद ही जो कुछ होगा ऑर्डर में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट देखते हैं, स्कूल में भी देख सकेंगे विद्यार्थियों का परिणाम, स्कूल भी देख सकेगा, तो स्कूल प्रशासन भी अब देख सकेगा, उनके लिए भी C B S E dot digital locker dot government dot in पर नतीजे को देख सकते हैं। उसके बाद शिक्षक संघ ने विद्यालय खोलने के निर्णय का किया स्वागत। जो तो अब जो है विद्यालय खुलने वाला है, आपको पता है कि अभी नौ से बारह विद्यालय आपका सोलह तारीख से खुल जाएगा। उसका जो है जो भी शिक्षक संघ के लोग हैं वो उन्होंने स्वागत किया है। नेक्स्ट देखते हैं, डिप्टी सीएम को लिखा पत्र। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा संघ के प्रदेश महामंत्री लाल मणि द्विवेदी ने मंगलवार को deputy CM doctor Dinesh Sharma और शिक्षा विभाग के अफसरों को पत्र लिखकर लिखकर तत्काल शिक्षकों के ऑनलाइन स्थानांतरण की सूची तत्काल जारी करने की मांग की है। उन्होंने मांग की है कि शिक्षकों के ऑनलाइन आवेदन को बिना किसी कारण रोकने और निरस्त करने वाले प्रबंधकों और प्रधानाचार्यों के खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए। शिक्षक भर्ती के लिए रोस्टर पर आज लगेगी मुहर। तो आप लोग देख रहे हैं कि शुरू होगा नया पाठ्यक्रम, संस्कृत में भी होगा इलाहाबाद विश्वविद्यालय का ध्येय वाक्य। और नेक्स्ट देखते हैं, पचहत्तर परसेंट सरकारी स्कूलों का हंड्रेड फ़ीसदी परिणाम। तो जो भी पचहत्तर परसेंट आपका जो है सरकारी गवर्नमेंट स्कूल हैं, उन सब में जो है लगभग हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट रहा है और रिज़ल्ट भी काफ़ी अच्छा खासा रहा है और उनका जो है मार्क्स भी जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं उसमें बहुत ही अच्छे मिले हैं। फर्जी कागज़ों पर नौकरी कर रहा शिक्षक बर्खास्त। तो ये जो है लगभग अब तक पचास से अधिक शिक्षक हो चुके हैं बर्खास्त। देवरिया का मामला है। यहाँ पे जो है क्या था कि जो जहाँ से उन्होंने पढ़ाई किया है वो नाइनटीन सेवेंटी सेवन में इंटर की मार्कशीट लगाई थी। उस कॉलेज में उसको जो है मानता नाइनटीन एट्टी में मिली है। इस वजह से वो फर्जी पाया गया है उनका मार्कशीट और उनको बर्खास्त कर दिया गया है। आईआईटी सॉरी आईटीआई में प्रवेश प्रक्रिया शुरू। तो आईटीआई का जो भी प्रवेश प्रक्रिया है वो आज से शुरू कर दिया गया है। विद्यापीठ की प्रवेश परीक्षा आठ को ऑनलाइन हुए प्रवेश पत्र। तो महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ में दाखिले के लिए प्रवेश परीक्षा आठ अगस्त से शुरू होगी। कुल नौ पाठ्यक्रमों की प्रवेश परीक्षा होगी। तो जो लोग भी हैं वो लोग अपनी तैयारी जारी रखें, जल्द ही उनको जो है एग्ज़ाम देना है आठ तारीख को। जिले के दो सौ अड़सठ अध्यापकों को नहीं मिल पाती छुट्टी। वाराणसी परिषदीय विद्यालयों में पढ़ाने वाले शिक्षकों को छुट्टी आसानी से नहीं मिल पाती है, उन्हें अधिकारियों के कार्यालयों के चक्कर लगाने पड़ते हैं। इस खुलासा खुद बेसिक शिक्षा विभाग ने किया है। विभाग ने आईवीआरएस कॉल के जरिए प्रदेश के विभिन्न जिलों में तैनात शिक्षकों से बात की और फीडबैक लिया। शिक्षकों से अवकाश के बदले विभागीय अधिकारियों द्वारा शोषण की बात पूछी गई। वाराणसी में 128 शिक्षकों ने स्पष्ट तौर पर शोषण की बात कही है। 140 शिक्षक ने बताया कि उनका अवकाश बिना वजह खारिज कर दिया जाता है। वहीं चार सौ छिहत्तर शिक्षकों के अवकाश रिपोर्टिंग प्रबंधक द्वारा स्वीकृत करने में देरी होती है। आजमगढ़ में 155 शिक्षकों ने शोषण की बात कही। वहीं बलिया में छाछठ, चंदौली में पचास, गाजीपुर के 126, जौनपुर के एक सौ तिरालीस, मऊ में तिहत्तर, सोनभद्र में उन्यासी शिक्षकों ने शिक्षक शिकायत दर्ज की है। बेसिक शिक्षा विभाग के विशेष सचिव का अश्लील वीडियो वायरल। इंटरनेट पर जो है इनका विशेष सचिव हैं, उनका जो है एक अश्लील वीडियो वायरल हो गया है। उनका कहना है कि ये जो है एक फेसबुक पर फ्रेंड रिक्वेस्ट आई थी और युवती की आईडी एक सोशल वर्कर की थी और युवती की फ्रेंड लिस्ट में कई जानने वाले थे, इसलिए इसे जो है इन्होंने एक्सेप्ट किया था और अब वो जो है ब्लैकमेल कर रही है उनको। हेड कांस्टेबल बनने का जो है अवसर देख लेते हैं कौन कौन से जॉब हैं आपके। एसएसबी में पद हैं हेड कांस्टेबल के, पदों की संख्या 115 है, आयु आपकी 25 वर्ष है। आवेदन जो है वो स्टार्ट हो गया है, आप लोग जाके देख सकते हैं साइट पे, साइट भी दिया हुआ है इसमें।
और इसके बाद आवेदन की अंतिम तारीख है बाईस तारीख। मेडिकल कॉलेज में आवेदन का मौका तो जवाहर नेहरू सॉरी जेएल नेहरू आयुर्विज्ञान महाविद्यालय एवं सामूहिक चिकित्सालय संघ, ये जो है पदों की संख्या सत्रह है इसमें। इसका भी दिया हुआ है साइट, जिनको भी उससे रिलेटेड जो है फॉर्म डालना हो वो लोग साइट पे जाके चेक कर सकते हैं कि क्या उसके लिए एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, ये सब आप लोग जाके चेक कर लें। तो जो भी रिक्रूटमेंट है वो आपका इसके ज़रिए बता दिया गया है अभी जो लेटेस्ट हैं। और बाकी आप लोग जो है सरकारी रिजल्ट वगैरह पर चेक ही करते रहते हैं, अपडेट वहाँ से आपको मिलती रहती होगी। तो हम लोग मिलेंगे फिर से नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।